हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका REWA mushroom farm and kitchen channel में। आज बहुत सारे क्वेश्चन इकट्ठे हो गए थे तो मैंने सोचा कि आप लोगों के क्वेश्चन के आंसर दे दिए जाएं। तो ये मैंने क्वेश्चन आंसर सेशन आज रखा है। तो हम एक एक करके क्वेश्चन लेते जाएंगे और उनके आंसर मैं आपको देता जाऊंगा। तो सबसे पहले विनोद लखा जी का सवाल है कि पहले 10 से 15 दिनों में क्या दवाई डालना है। तो सर, पहले 10 से 15 दिनों में जब आप पैकेट बना के रखते हैं तो उस समय आपको सिर्फ मक्खी और मच्छर इन दोनों को दूर भगाना है और उसके लिए आपको क्या करना है कि नोवान दवाई का स्प्रे करना है कॉर्नर कॉर्नर में, दीवार में और फर्श में। पैकेट में मत करिएगा सर, आप उसको दीवालों में करिएगा और साइड में कॉर्नर में करिएगा तो मक्खी मच्छर भग जाएंगे। उस समय हमें कोई भी दवाई और एक्स्ट्रा नहीं डालनी है। दूसरा क्वेश्चन है क्यूट पहाड़ी गर्ल का, इनका है कि माइसीलियम ख़त्म होने लगा है मच्छर की वजह से, क्या दोबारा माइसीलियम बनेगा बैग में? तो देखिए, अगर माइसीलियम पूरी तरह समाप्त हो गया है और अगर उसमें अब रनिंग कंडीशन में नहीं है वो, तो मुश्किल ही है जो उसमें माइसीलियम अब दोबारा बने। अगर फिर भी आप उसमें एक ट्रीटमेंट कर सकती हैं कि आप उसमें नोवान का हल्का हल्का स्प्रे कर सकती हैं। अगर जो भी मक्खी मच्छर या कीड़े पड़े होंगे वो मर जाएंगे और शायद देखिए आपका पैकेट रन हो जाए। इन्हीं का क्वेश्चन था कि हमारे मशरूम के पैकेट में काले काले छोटे छोटे मच्छर जैसे हैं, तो आप उसमें नोवान का स्प्रे करिए। नोवान बहुत ही अच्छी दवाई है इनके लिए, तो उससे वो ख़त्म हो जाएंगे। मिस्टर डी का क्वेश्चन है, oyster mushroom में फर्स्ट कटिंग काटने के बाद कितना कितने आवर्स एयर देनी चाहिए? तो सर, जो भी आप जब माइसीलियम रन हो जाता है उसके बाद जब आप फ्रेश एयर देना चालू करते हैं तो वही प्रोसेस कंटिन्यू रखिए। आपको वैसे ही प्रोसेस से काम करना है, उतने ही टाइम हवा देनी है, उतना ही पानी देना है, सब चीज़ वैसे ही maintain करनी है। मशरूम थोड़े से टाइम बाद अपने आप निकलने लगेगी। तो आपको फर्स्ट क्रॉप या सेकंड क्रॉप के बाद ऐसा कुछ भी नहीं है कि कुछ चेंजेस करने हैं, आप बराबर वैसे ही एयर दीजिए। आप ये कर सकते हैं कि फर्स्ट क्रॉप के बाद आप पैकेट में चीरे भी लगा सकते हैं या पन्नी भी अलग कर सकते हैं, लेकिन गर्मी के दिनों में मत करिएगा। अगला क्वेश्चन है मेहताब आलम जी का, सर गर्मी में कैसे मॉइस्चर maintain करें रूम पे और बैक पे? तो देखिए सर, गर्मी में मॉइस्चर maintain करने के लिए आपको पानी का लगातार स्प्रे करते रहना पड़ेगा। आप दीवारों पे बोरे लटका सकते हैं, जो बोरे सुतली वाले बोरे आते हैं वो आप दीवारों पे लटका सकते हैं, उस पर स्प्रे कर सकते हैं, इससे मॉइस्चर maintain हो जाएगा। अगर आपके पास बजट है तो आप अच्छा ह्यूमिडिटी फायर ले सकते हैं। ह्यूमिडिफायर आप लेंगे तो वो आपका पूरा काम कर देगा। और अगर आपका बिल्कुल बजट नहीं है तो आप सस्ता और टिकाऊ काम कर सकते हैं कि आप बोरे वगैरह लगा सकते हैं साइड में दीवारों में, और आप फर्श में पानी डाल सकते हैं अगर आपके पास रेत अवेलेबल है। रेत वैसे बहुत महंगी पड़ती है, लेकिन अगर रेत आपके पास अवेलेबल है तो आप उसे फर्श में डाल सकते हैं और उसमें पानी डाल सकते हैं, उससे नमी बराबर बनी रहेगी।
अगला क्वेश्चन पुष्पेंद्र जी का है, सर बटन mushroom पिनहेड निकलते टाइम ऑक्सीजन ज़्यादा रखनी है या कार्बन डाइऑक्साइड, ग्रीन मोल्ड का इलाज क्या है? तो देखिए सर, मेरा काम oyster mushroom और मिल्की mushroom का है, बटन mushroom का मुझे उतना नॉलेज नहीं है, नॉलेज है लेकिन उतना नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको अपने अनुभव से बता सकता हूँ कि जब पिनहेड निकलते हैं तो हमें उसमें फ्रेश एयर की ही ज़रूरत पड़ती है, कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आप फ्रेश एयर ही उसमें दें, किसमें किस अनुपात में देनी है वो आप देख सकते हैं, मुझे उसका आइडिया नहीं है, लेकिन आप उसमें फ्रेश एयर ही दें, कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी पिनहेड निकलते टाइम। और ग्रीन मोल्ड का इलाज सर ये है कि आप शुरू में अगर थोड़ा बहुत है तो आप उधर पे फॉर्मोलिन का रुई से, रुई में एक फॉर्मोलिन हंड्रेड एम एल में पानी में, हंड्रेड एम एल पानी में दो चार पाँच बूंदें फॉर्मलिन की डाल के और आप उसमें रुई से आप उसको भिगो के और जहाँ पे ग्रीन मोल्ड है वहाँ पे लगा सकते हैं। अगर ग्रीन मोल्ड ख़त्म हो गया तो अच्छी बात है, अन्यथा आपको वो पैकेट फेंकना पड़ेगा। धवल दीक्षित जी पूछ रहे हैं कि जबलपुर से हैं क्या? तो हाँ सर, मैं जबलपुर एमपी से हूँ, हमारा फार्म जबलपुर में ही है। हेमंत दीवान जी कहते हैं कि पैरा mushroom में वीडियो बनाइए। तो सर अभी पैरा mushroom में हमारे यहाँ तो कोई भी कल्टीवेशन नहीं कर रहा है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि कोई भी अगर कल्टीवेशन कर रहा है तो मैं उसके फार्म पे जाके आपके लिए पैरा mushroom का वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। संजय गढ़पाल जी बोल रहे हैं कि सूखी mushroom की सब्ज़ी का वीडियो बनाइए। तो सर सूखी mushroom की सब्ज़ी का वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, सब्ज़ी का नहीं बनाया है, माफ़ करिएगा, मैंने मैगी का बना चुका है कि सूखी mushroom मैगी में कैसे यूज़ करते हैं, और बहुत जल्द मैं आपके लिए सूखी mushroom की सब्ज़ी का वीडियो लाऊंगा सर, बिल्कुल लाऊंगा, मैं आपके लिए रेसिपी ज़रूर बनाऊंगा। तो आज का क्वेश्चन आंसर सेशन हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आप ऐसे ही सवाल पूछते रहिए, मैं आपके आंसर देता रहूँगा। बने रहिए दोस्तों चैनल के साथ, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और यूं ही क्वेश्चन करते रहिए, हम आंसर आपके लिए लाते रहेंगे। आप हमारे साथ यूं ही जुड़े रहिए, हम यही ऐसे ही mushroom का कारवां आगे लेके जाएंगे सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।